मेश राशी आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा परिवार के कारियों में आपकी व्यस्तता रहेगी कोई शुब सूचना आपको प्राप्त होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आपके लिए लाल और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है सत्तर प्रतिशक मध्यम भाग्य आपके साथ जुड़ा हुआ है ब्रिशवराशी स्वास्थ्य में सुधार होगा नौकरी में अनुकूलता आएगी धन का लाब होगा खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आपके लिए क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशक जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा मिथुन राशी करियर में सुधार होगा सेहत आपकी अच्छी बनी रहेगी मानसिक चिन्ता आपकी समाप्त होगी भगवान गणेश की उपासना करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आपके लिए हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी डिप्रेशन जैसा अवसाद जैसा महसूस होगा स्वास्त का ध्यान बनाए रखें किसी मित्र की सहायता इस समय प्राप्त होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो दिन की मुश्किले कम हो जाएंगी शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा सिंगराशी आर्थिक लाब के योग बन रहे हैं करियर की स्थिती में आपके सुधार होगा परिवार में शुबकार्य होंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आपके लिए लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी संपत्ति लाब के योग बन रहे हैं रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा यात्रा के योग भी बन रहे हैं खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा धानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है तुलाराशी धन का लाब होगा काम की रुकावट आपकी दूर होगी यात्रा के योग आपके बन रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आपके लिए क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है नब्बे प्रतिशत सबसे ज़ादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिश्यक राशी सेहत बिगड सकती है परिवार की चिंता हो सकती है आफिस में विवादों से बचाव करें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो दिन के मुश्किलें कम हो जाएंगी शुबरंग होगा आपके लिए नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा धन उराशी धन लाब के योग बन रहे हैं करियर में आपको सफलता मिलेगी काम की रुकावट दूर होगी भगवान गणेश की अगर उपासना करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आपके लिए पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी परिवार में आपके व्यस्तता रहेगी रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा यात्रा के योग आपके लिए बन रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आपके लिए आस्मानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्राशी मानसिक चन्ताएं कम होंगी धन लाब के योग बन रहे हैं मान सम्मान आपको मिलेगा खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आपके लिए नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी परिवार में समस्या हो सकती है चोट चपेड से बचाव करें ओफिस में अपने शान्ती बनाए रखें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो दिन के मुश्किलें कम हो जाएंगी शुबरंग होगा आपके लिए पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 60 प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम होगा आस्टो तक आपकर आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए आस्टो तक आप और चिटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से